नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों मेरा नाम है पृथ्वीराज वर्मा और आप देख रहे हैं Simple Ayurveda. दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है एक नए बिजनेस आइडिया के अंदर। दोस्तों जिस प्रकार आप सभी जानते हैं कि मैं आपको नए नए बिजनेस आइडिया इस चैनल पर देता रहता हूं, तो प्लीज़ आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी लाइक करते रहें और शेयर भी करते रहें। तो दोस्तों आज का जो हमारा प्रोडक्ट है वो है डिश वॉश टब का। दोस्तों आपने मार्केट में देखा होगा कि इस प्रकार के राउंड के अंदर डिश वॉश टब आते हैं, जो कि हम घर पर हमारे जो बर्तन होते हैं उनको क्लीन करने के लिए, उनको साफ करने के लिए हम यूज़ करते हैं। इनका केक भी आता है, केक का वीडियो हम फिर अगले कभी आगे बनाएंगे, लेकिन आज हम डिश वॉश टब का वीडियो है वो पूरी जानकारी आपको दूंगा। तो इसकी जो स्टैंडर्ड पैकिंग होती है वो होती है ढाई सौ ग्राम की, पाँच सौ ग्राम की और वन के जी की। दोस्तों जैसा आप क्वालिटी चाहें उस प्रकार की क्वालिटी आप इससे बना सकते हैं, लेकिन आज जो मैंने बनाया है ये आप होलसेल के अंदर आप इसको पच्चीस से तीस रुपये किलो और आसानी से बेच सकते हैं। तो दोस्तों जिस प्रकार से आप ये मैं आपको क्वालिटी चेक कराने की कोशिश करूंगा। देखिए ये मैंने अपने हाथों से बनाया है और मैं आपको कंप्लीट इसकी प्रोसेसिंग भी दिखाऊंगा कि किस प्रकार से बनता है। बिना मशीन के छोटी पूंजी के अंदर आप बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। जैसा कि आपने देखा है मैं बिना मशीन के छोटी पूंजी के अंदर शुरू होने वाले बिजनेस आइडिया आपको देता हूँ। तो ये बिल्कुल सेम टू सेम टब है। कैमरे के अंदर आपको कलर थोड़ा सही नहीं दिख रहा होगा क्योंकि अभी जो वीडियो है वो नाइट के अंदर बन रहा है और यहाँ लाइटिंग की थोड़ी फोकस की जो है दिक्कत आ रही है। तो ये पूरा ग्रीन कलर है दोस्तों, इसके अंदर कलर तो आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। तो दोस्तों इसकी जो कॉस्टिंग है वो आई है तीस रुपये से इकतीस रुपये के किलो बना है ये, और ये हाफ के जी की पैकिंग है। तो पंद्रह रुपये का इसके अंदर मटेरियल है और चार रुपये का ये बॉक्स है। तो ये बीस रुपये में रेडी हो जाता है। बीस रुपये में आपके पास रेडी हो गया। अब आप इसको होलसेल में पच्चीस से तीस रुपए के बीच में आप होलसेल में बेच सकते हैं। ये बहुत ही स्टैंडर्ड का प्रोडक्ट है दोस्तों, बिल्कुल कचरा नहीं है। अगर आपको कचरा बनाना है, इसको सस्ता करना है, तो इसके अंदर आपको थोड़े से क्या है, जो Dolomite Powder है उसकी क्वांटिटी आपको बढ़ा देनी है, जिससे इसके रेट कम हो जाएंगे दोस्तों। या फिर Acid Slurry थोड़ा घटा सकते हैं आप, Soda Ash थोड़ा घटा सकते हैं। उस प्रकार से आप अपना रेट मैनेज कर सकते हैं आपकी मार्केट के हिसाब से। अगर आपको स्टैंडर्ड टाइप में बेचना है, अच्छी क्वालिटी का बेचना है, तो आप इस प्रकार का टब बनाइए, बहुत बिकेगा। तो दोस्तों ये अगर आप मशीन से बनाते हैं तो एक दिन के अंदर आप बहुत कमाना सकते हैं। आप चार पाँच हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये मशीन से कमा सकते हैं, वो आपकी मार्केटिंग पर डिपेंड करता है। अगर दोस्तों आप ये हाथ से बनाते हैं और तीन चार लेबर भी रखते हैं तो आप दो हज़ार रुपये डेली के आराम से कमा सकते हैं, वो भी आपके मार्केटिंग के ऊपर निर्भर करता है। तो दोस्तों पूरा कंप्लीट वीडियो देखेंगे और प्रोसेसिंग भी देखेंगे कि किस प्रकार से ये बनता है। दोस्तों इसके बनाने की अगर बात करें तो अगर सिंगल व्यक्ति इसको बनाता है या कोई महिला इसको बनाती है घर पर, एक व्यक्ति अगर इसको बनाता है तो ये एक घंटे के अंदर एक आदमी ये 50 टब आराम से बना सकता है। तो अगर दिन के अंदर अपने जोड़ के चलें कि आठ घंटे अगर कोई काम करता है तो आठ घंटे के अंदर ये 400 टब वो बना सकता है। अगर पाँच रुपये भी आप इनकम लेके चलें तो 400 टब की पाँच रुपये की इनकम दो हज़ार रुपये डेली की इनकम होती है। उसके अंदर से आप थोड़ा खर्चा निकाल के हज़ार बारह सौ रुपये आराम से घर बैठे कमा सकते हैं। वो भी आपकी मार्केटिंग पर डिपेंड करता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं कंप्लीट प्रोसेस कि ये किस प्रकार से बनता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, जिससे हमारा हौसला बढ़ता है और हम आपके लिए नए नए बिजनेस आइडिया लेके आते रहते हैं। चलिए शुरू करते हैं वीडियो।
तो दोस्तों पूरा सामान है वो यहाँ पर मैं लेकर आ चुका हूँ और हम बनाएंगे आज हाथ से डिश वॉश टब। तो दोस्तों यहाँ पर हम बनाने वाले हैं डिश वॉश टब और ये देख रहे हैं ये है Dolomite Powder या आप इसको सोप स्टोन पाउडर भी बोल सकते हैं। ये मैं यहाँ पर 700 ग्राम लेने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं सोप स्टोन लूँगा 700 ग्राम। तो दोस्तों यहाँ पर आपको मैं फॉर्मुलेशन दूंगा वो 100 केजी की दूंगा। अगर आपको 1 केजी बनाना है तो आप इसको 100 से डिवाइडेशन कर सकते हैं और रेट भी इसकी जो टोटल कॉस्टिंग है वो भी 100 केजी के मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ। बाकी जो फॉर्मुलेशन है वो मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा, वहाँ से आप भी देख सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये है हमारे पास Soda Ash, जो कि मैं यहाँ पर लेने वाला हूँ 100 ग्राम। तो दोस्तों यहाँ पर 100 ग्राम हम Soda Ash इसके अंदर ऐड करेंगे। तो ये पूरा प्रोसेस आपको थोड़ा सा सावधानी से करना है। कुछ प्रोडक्ट इसके अंदर, ये जो हमारा मटेरियल है, कुछ मटेरियल इसके अंदर हार्मफुल भी होता है, हाथों को जला भी सकता है, आंखों को भी नुकसान पहुंचा सकता है। तो यहाँ पर मैं 100 ग्राम ये Soda Ash लूँगा। तो ये हमारा 100 ग्राम हो गया है, बस थोड़ा सा कम रहा है, मैं इसको सेट कर लेता हूँ। ये 99 ग्राम हो गया है और ये हमारा 100 ग्राम Soda Ash हमने यहाँ पर लिया है। दोस्तों इसको थोड़ा सा हम मिक्स करेंगे ताकि हमारा Soda Ash और जो सोप स्टोन पाउडर है, Dolomite Powder है, वो थोड़ा सा मिक्स हो जाए। अब इसके बाद में दोस्तों हम ऐड करेंगे Sodium Silicate, जो कि हम यहाँ पर लेने वाले हैं 50 ग्राम। तो यहाँ पर मैं Sodium Silicate है वो 50 ग्राम इसके अंदर ऐड करने वाला हूँ। दोस्तों Sodium Silicate का जो काम होता है वो होता है बाइंडिंग का। हमारा जो प्रोडक्ट बनेगा उसको ये बाइंडिंग देगा, उसको बांध कर रखेगा, उसको फटने नहीं देगा और वो बिखरेगा नहीं, सूखेगा नहीं। तो यहाँ पर मैंने Sodium Silicate लिया है 50 ग्राम।
इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर मैं ले रहा हूँ एस एल एस। आप यहाँ पर एस एल एस या फिर ए ओ एस दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हैं। आप ए ओ एस भी डाल सकते हैं या दोनों मिक्स करके भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एस एल एस लिया है, तो एस एल एस यहाँ पर लिया है मैंने 20 ग्राम, जो कि आप 100 के जी के अंदर यहाँ पर 2 के जी डाल सकते हैं। और जो Sodium Silicate है वो 100 के जी के अंदर हमारा 5 के जी डलता है। और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ पॉलीमर, जो कि बहुत सी कंपनियां ये पॉलीमर नहीं यूज करती है, जो सस्ता प्रोडक्ट बनाती है। तो ये हम हाई क्वालिटी का प्रोडक्ट बना रहे हैं, इसलिए हम इसमें पॉलीमर यूज कर रहे हैं। तो पॉलीमर यहाँ पर हम 4 केजी तक यूज कर सकते हैं 100 किलो के अंदर, और 1 किलो के अंदर हम यहाँ पर जो पॉलीमर है वो 40 ग्राम तक यूज कर सकते हैं। तो पॉलीमर होता है वो हाथों को नहीं कटने देता, हाथों में जलन नहीं होती। तो ये हमारे प्रोडक्ट, अगर आप बढ़िया क्वालिटी का अच्छा प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं तो पॉलीमर उसके अंदर आपको ज़रूर ऐड करना चाहिए। तो यहाँ पर हमने पॉलीमर ऐड कर लिया है। तो दोस्तों हो सकता है वीडियो के अंदर मैं आपको सही फॉर्मुलेशन नहीं बता पाऊँ, तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में पूरा फॉर्मुलेशन डाल दूंगा, जहाँ से आप रेट और फॉर्मुलेशन चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों अब इसको हम फिर से मिक्स करेंगे और उसके बाद में हम इसके अंदर ऐड करेंगे Acid Slurry. तो दोस्तों Acid Slurry का जो काम होता है वो होता है मेल काटने का, और जो हमने Soda Ash डाला है उसको ये न्यूट्रलाइज भी करेगा, जिससे हमारा पीएच है वो मेंटेन रहेगा और हमारे हाथ नहीं कटेंगे। ये है हमारे पास ग्रीन कलर। आप इसके अंदर रेड, ग्रीन, येलो, पिंक जो भी कलर आपको पसंद हो, फूड कलर है ये, आप कोई भी कलर उसके अंदर डाल सकते हैं। तो ये यहाँ पर मैंने ग्रीन कलर यूज किया है। इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो आप दोस्तों यहाँ पर हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं या फिर एक नॉर्मल तरीके का आप मिक्सर भी घर पर बनवा सकते हैं, जो कि आप हाथ से ऑपरेट कर सकते हैं। तो अब हम इसके अंदर दोस्तों ऐड करेंगे Acid Slurry. तो यहाँ पर दोस्तों जो कलर की मात्रा होती है वो 100 केजी के अंदर 400 ग्राम तक होती है, वो कलर की क्वालिटी पे डिपेंड करता है। तो यहाँ पर हम Acid Slurry इसके अंदर यूज कर रहे हैं 15 केजी, एक सौ के जी के अंदर 15 केजी Acid Slurry डाला जाता है। तो यहाँ पर मैं 150 ग्राम Acid Slurry डालूंगा 1 केजी के अंदर। तो अभी ये थोड़ा सा फूलेगा, फूल फूलते वक्त आपको थोड़ा ध्यान रखना है कि ये बाहर नहीं निकल जाए, और इसको अच्छे से मिक्स करना है, हाथों की सेफ्टी रखनी है। ये देखिए किस प्रकार से ये फूल रहा है।
ये Acid Slurry और Soda Ash का न्यूट्रलाइज का रिएक्शन है, दोनों न्यूट्रलाइज होते हैं इसलिए ये फूलता है। अब ये थोड़ी देर हम मिक्स करेंगे, उसके बाद में ये नीचे बैठ जाएगा। तो ये आसानी से मिक्स हो जाता है दोस्तों। आप पाँच दस के जी का एक साथ बैच बना सकते हैं, बीस के जी तक बना सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप इसको मशीन से बनाते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपके मशीन से है वो ढाई लाख रुपए तक इन्वेस्ट हो जाते हैं मशीन के, जिससे कि क्वालिटी बहुत सुपर बनती है, मशीन से बहुत अच्छी क्वालिटी बनती है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा हमारा ग्रीन कलर है वो आना स्टार्ट हो गया है और हमारा प्रोडक्ट भी मिक्स हो गया है लगभग। आप इसमें अगर ये ज़्यादा हार्ड है तो आप इसमें अपनी आवश्यकता अनुसार इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो ये जो हम आटा लगाते हैं ठीक उसी प्रकार से ये हमें लगाना है, उसी प्रकार से ये बनता जा रहा है। अगर आप हाथ से घर पे बना रहे हैं तो आप इसके अंदर ऐसा सिस्टम बना सकते हैं कि एक व्यक्ति है वो इस प्रकार से मटेरियल मिक्स करता जाएगा और एक व्यक्ति है वो इसके अंदर जो हमारा टब है उसके अंदर ये पेड़े बनाकर इसको फिल करता जाएगा। ये देखिए हमारा ग्रीन कलर आ गया है ऊपर। तो आपको जितना जैसा कलर रखना है उतना कलर आप इसके अंदर डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर नॉर्मल ही कलर डाला है। तो ये है दोस्तों हमारे पास लेमन का Fragrance, जो कि हम दो या तीन बूंद डालेंगे इसके अंदर, जो कि 100 केजी के अंदर हमें 150 ml डालना होता है। तो मैंने यहाँ पर दो तीन बूंद ही इसकी डाली है, क्योंकि जो डिश वॉश टब होता है उसके अंदर ज़्यादा खुशबू अच्छी नहीं लगती, जो कि बर्तनों में रह जाती है, इसलिए इसके अंदर बहुत ही कम है वो खुशबू डाली जाती है। तो यहाँ पर ये है हमारे घर का पानी, जो कि मैं इसको थोड़ा लूज़ करने के लिए इसके अंदर यूज़ कर रहा हूँ, ताकि ये आसानी से मिक्स हो जाए और कलर भी हमारा मिक्स हो जाए। तो इसमें मुझे लगता है अभी थोड़ी सी पानी की ज़रूरत और है, तो इसमें मुझे अभी थोड़ा पानी और ऐड करना पड़ेगा, लेकिन मैं देखता हूँ अगर ये सही बैठता है तो। मैं थोड़ा सा पानी इसके अंदर और डाल लेता हूँ ताकि ये आसानी से मिक्स हो जाए।
जो हम काम हाथों से कर रहे हैं, कंपनियां वही काम मिक्सर से करवाती है। जो मिक्सर होता है वो इसको मिलाते रहता है, हिलाते रहता है, उसके कारण ये मिल जाता है और क्वालिटी अच्छी बनती है। तो ये देखिए दोस्तों, ये पूरा मिक्स हो गया है। ये हमारा वन के जी के आसपास प्रोडक्ट बना है और हम इसको दो टब के अंदर इसको फिल करेंगे। हाफ हाफ के जी के दो टब बनाएंगे हम। ये सेम टू सेम कंपनी का प्रोडक्ट बना है दोस्तों, इसको कोई बता नहीं सकता कि ये घर पे बना है या फैक्ट्री में बना है। तो इसका हम पीएच भी चेक करेंगे कि हमारे प्रोडक्ट का पीएच कितना है। हमारे प्रोडक्ट का पीएच है वो 10 या 9 होना चाहिए, 9 से 10 के बीच में रहना चाहिए। तो ये देखिए पूरा आटे की तरह ये लग गया है, जैसे हम आटा लगाते हैं ठीक उसी प्रकार से ये बन गया है। और अब इसको कुछ नहीं करना, बस बॉक्स के अंदर डालना है और बेचना है। तो ये लगभग मिक्स हो चुका है हमारा। ये देखिए दोस्तों, अब हम इसको पेड़ी की तरह बनाएंगे और हमारे बॉक्स के अंदर इसको फिल कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट हमारा बना है। ये देखिए दोस्तों, अच्छे तरीके से आप इसको बिठा सकते हैं, हाथ से बिठा सकते हैं या फिर गोल लकड़ी काट कर उसको ऊपर से प्रेस करके भी इसको बिठा सकते हैं। तो ये हमारा हाफ के जी का प्रोडक्ट रेडी हो गया है, हमारा टब है वो रेडी हो गया है। ठीक, आप इसी प्रकार से आगे कंटिन्यू प्रोसेस कर सकते हैं और कंटिन्यू इसको बनाते रह, रह सकते हैं। तो दोस्तों, अगर इस मटेरियल को बनाने की आपको किट चाहिए या प्रोडक्ट बनाने की आपको इसका मटेरियल चाहिए तो इसकी किट भी हमारे पास उपलब्ध है। हज़ार रुपये की किट इसकी आ जाती है, जिससे कि आप घर पे बना सकते हैं, सीख सकते हैं और देख सकते हैं कि आप बना पाते हैं या नहीं बना पाते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों हमारे जितने भी प्रोडक्ट हैं उन सभी प्रोडक्ट की हमारे पास किट है। पाँच सौ रुपये से शुरू होती है और पच्चीस सौ रुपये तक की हमारे पास किटें हैं। अलग अलग प्रोडक्ट की अलग अलग प्राइसिंग है। ठीक इसी प्रकार हम दूसरा टब लेते हैं और उसी के अंदर भी इसको बैठा देते हैं। देखिए दोस्तों, कितना अच्छा हमारा प्रोडक्ट बना है और ये मार्केट में सेल होने के लिए अभी रेडी है। अब आप इसको मार्केट में सेल कर सकते हैं, ये बिल्कुल रेडी है। आपको मैं नज़दीक से दिखाने की यहाँ पर कोशिश करूँगा। देखिए कितनी अच्छी क्वालिटी का है और लेमन की इसके अंदर थोड़ी थोड़ी मंद मंद खुशबू आ रही है दोस्तों। ये देखिए, अगर आपको आप किसी गोल चीज़ से इसको प्रेस करेंगे, कोई लकड़ी वगैरह से, तो ये बिल्कुल ऊपर से समतल हो जाएगा और ये हाथ लगे हुए नहीं दिखाई देंगे। तो अब हम दोस्तों इसका करेंगे पीएच चेक और आखिर में हम करेंगे इसका डेमो। तो ये है हमारे पास पीएच पेपर जो कि आप देख सकते हैं, और हम थोड़ा सा जो हमारे टब के अंदर बचा था उसी के अंदर थोड़ा सा पानी डाल के इसको मिक्स करके इसका पीएच चेक कर लेंगे। पीएच हम कोई भी प्रोडक्ट बनाएं दोस्तों, उसका पीएच चेक करना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो वो प्रोडक्ट हार्मफुल हो सकता है, हाथों को नुकसान दे सकता है। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा जो पीएच है वो 9 और 10 के बीच में है, जो कि आप यहाँ पर इस पीएच पेपर के अंदर कलर मैच कर सकते हैं। तो ये हमारा 10 पे बिल्कुल मैच हो रहा है। ये देखिए, ये 10 पर मैच हो रहा है। तो अमूमन ये 9 और 10 के बीच में हमारा पीएच है, जो कि हमारे हाथों को बिल्कुल भी ये नुकसान नहीं करेगा। बहुत अच्छा मेल भी काटेगा और नुकसान भी नहीं करेगा, क्योंकि इसके अंदर पॉलीमर भी हमने ऐड किया था। पॉलीमर क्या है, हमारी जो हाथ होते हैं, स्किन होती है, उसको नुकसान नहीं देता। तो अभी हम दोस्तों इसका थोड़ा डेमो करके देखते हैं कि झाग वगैरह कितने बनते हैं। तो ये देखिए, जैसा टब हम मार्केट से लेके आते हैं सेम उसी प्रकार से ये बर्तन को वॉश कर रहा है। देखिए, ये देखिए दोस्तों, झाग भी बन रहे हैं, क्वालिटी भी मुझे बहुत अच्छी लग रही है इसकी। मुझे तो बहुत अच्छी क्वालिटी इसकी लग रही है दोस्तों। तो आप भी इस प्रकार से घर पे बना के देख सकते हैं। दोस्तों कोई भी बिजनेस अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो उसकी पहले पूरी जानकारी लें, उसका पहले पूरा नॉलेज लें। तो ये देखिए दोस्तों, इसके अंदर झाग कितने बन रहे हैं। ये देखिए, मैंने ऊपर से पानी डाला है तो इसके अंदर झाग बन गए। तो इस प्रकार से दोस्तों आज का जो हमारा प्रोडक्ट है वो बहुत अच्छी क्वालिटी का सक्सेसफुल प्रोडक्ट बना है। आपको कोई भी इंक्वायरी हो तो हमें डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर दिया है मैंने, वहाँ पे आप मैसेज छोड़ सकते हैं, हमें मैसेज डाल के पूछ सकते हैं।